अगर आप अपने सैमसंग मोबाइल को काफ़ी खूबसूरत तरीके से कस्टमाइज करना चाहते हैं तो उसके लिए काफ़ी आसान तरीका है सैमसंग का गुड लॉक एप्लीकेशन। इसकी मदद से आपको वन यूआई के अंदर ही काफ़ी बेहतरीन कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन ये थोड़ा ट्रिकी है, यानी कि इसे कैसे यूज करना है ये आपको पता होना चाहिए। तो आज की वीडियो में डिटेल में आपको बताऊंगा कि सैमसंग के गुड लॉक एप्लीकेशन को कैसे यूज करेंगे और अपने फोन को खूबसूरत तरीके से कैसे कस्टमाइज करेंगे। तो वीडियो पूरा देखना और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही टेक्निकल और हेल्पफुल वीडियो लेके आता रहता हूँ। अब जैसे ये मेरा सैमसंग फोन है तो आप देख पाएंगे कि जो भी मिनिमाइजेड एप्लीकेशंस हैं वो कुछ इस तरह से मेरे फोन में ओपन हो रहे हैं, जबकि आपके फोन में किसी और तरीके से ओपन हो रहे होंगे। ये भी मैंने कस्टमाइज किया हुआ है। इसके अलावा जब भी मैं स्क्रीन को लॉक करता हूं तो ये देख सकते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले कुछ इस तरीके से दिखा रहा है। हालांकि मैंने बहुत कम कस्टमाइजेशन इसमें किया हुआ है, लेकिन फिर भी मैंने अपनी जरूरत के हिसाब से इसमें बहुत सारे कस्टमाइजेशन किए हुए हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है अपने फोन के गैलेक्सी स्टोर में और यहाँ पे जैसे ही आप गुड लॉक लिख के सर्च करेंगे आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगा। इसे आपको कर लेना है अपने फोन में install. Good lock application आपके फोन में इंस्टॉल होने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई देगा। इसको आपको कर लेना है ओपन। वैसे तो इसमें बहुत सारे कस्टमाइजेशन के फीचर हैं जिनको कि अगर मैं एक एक करके बताने लगूं तो वीडियो काफी ज्यादा लंबी हो जाएगी, लेकिन इसके अंदर जो भी यूनिक और काम के फीचर्स हैं और जो मैंने यूज किया हुआ है उसके बारे में मैं बता देता हूं और कुछ कस्टमाइजेशन करके दिखा देता हूं। तो यहाँ पे नीचे दो सेक्शन है, एक लाइफ ऑफ, दूसरा मेकअप। जैसे मेकअप वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो यहाँ पे थीम पार्क एक एप्लीकेशन है, मैंने इसको गुड लॉक के अंदर इंस्टॉल किया हुआ है। अब एक चीज आपको ध्यान रखनी होगी कि ये गुड लॉक एप्लीकेशन के अंदर अलग अलग और भी एप्लीकेशन हैं, जैसे कि ये वंडरलैंड एक एप्लीकेशन है, देख सकते हैं, इसको मैंने डाउनलोड नहीं किया हुआ है। इसको इंस्टॉल करना है तो यहाँ एरो पे क्लिक करना है और ये एप्लीकेशन वापस से गैलेक्सी स्टोर में आपको रिडायरेक्ट कर देगा और वहां से इसको इंस्टॉल now पे क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये जितने भी आपको दिख रहे हैं theme park, lock star, key cafe, ये सब कुछ मैंने इंस्टॉल किया हुआ है वन बाय वन करके गुड लॉक एप्लीकेशन के अंदर। थीम पार्क, इस पे मैं टैप करूंगा तो कुछ इस तरीके से ये एप्लीकेशन ओपन होगा। यहाँ पे आप अपने जरूरत के हिसाब से पूरे फोन का थीम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे नया कीबोर्ड डिजाइन कर सकते हैं, यहाँ पे अपना क्विक पैनल कस्टमाइज कर सकते हैं कि उसका स्टाइल कैसा रहेगा, कलर्स वगैरह कैसे रहेंगे, सब कुछ यहाँ से आप डिजाइन कर सकते हैं। इसके अलावा वॉल्यूम पैनल को भी यहाँ से आप डिजाइन कर सकते हैं कि ये जो वॉल्यूम वाला पैनल आपके सामने दिख रहा है ये किस तरह से दिखाई देगा। इसके अलावा आइकॉन्स को भी यहाँ से आप रीडिजाइन कर सकते हैं, जैसा आइकॉन चाहे अपने लिए बना सकते हैं। जैसे कि फिलहाल मैं थीम वाले ऑप्शन पे जाता हूं तो यहाँ क्रिएट न्यू के ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे कौन सा वॉलपेपर मुझे इसमें ऐड करना है, उसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। इसके अलावा थीम्स का क्या कलर रहेगा वो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ। बहुत सारे कलर्स हैं, तो देख सकते हैं जो भी कलर मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ वो स्क्रीन पे शो हो रहा है। ये जो थीम है आपके फोन में ऑलरेडी नहीं है तो ये डाउनलोड के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे कुछ नाम दे देंगे।
और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल थीम यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, मतलब कि ये थीम हमारे सिस्टम में इंस्टॉल हो रहा है। अब यहाँ पे ये थीम इंस्टॉल हो चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इसका नाम भी लिखा हुआ है। अब यहाँ पे इस पे क्लिक करने के बाद इस थीम को आप अप्लाई कर सकते हैं। अब ये थीम अप्लाई हो चुका है, जैसा भी कलर्स वगैरह मैंने चुना था वो सारे कलर्स आ चुके हैं, नोटिफिकेशन पैनल वगैरह भी चेंज हो चुके हैं। अब यहाँ से अगर आप कीबोर्ड को कस्टमाइज करना चाहें तो बहुत सारे ऑप्शन है कीबोर्ड के, वहां से आप जाके कीबोर्ड के कस्टमाइजेशन कर सकते हैं कि किस तरह का आपको कीबोर्ड चाहिए। बहुत सारे ऑप्शन है इसके अंदर, एक एक करके आप देख लें कि आपको कौन सा स्टाइल कौन सा कलर पसंद आ रहा है। ये जो कीबोर्ड और ये इफेक्ट जो आप देख रहे हैं ये भी मैंने इसी में कस्टमाइज किया हुआ है। तो कुछ इस तरीके से आप भी अपने कीबोर्ड को कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो ऊपर का पैनल है इसको भी आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं ये कलर सेलेक्ट करूं तो देख सकते हैं अप्लाई करने के बाद ये जो येलो कलर्स दिखा रहा था वो सारा कलर्स इसके अंदर आ चुका है। आइकॉन्स में अगर मैं बदलाव करना चाहूँ तो यहाँ पे क्रिएट न्यू के ऑप्शन पे मैं जाऊंगा। यहाँ पे जिस शेप के मुझे आइकॉन चाहिए यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लूंगा। देख सकते हैं अलग-अलग तरह के शेप हैं इसमें आइकॉन में, और यहाँ से मैं आइकॉन्स के कलर वगैरह भी चेंज कर सकता हूँ। और इसके बाद जब मैं ये डाउनलोड वाले बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा, यहाँ पे नेम लिखना पड़ेगा, फिर ये जो भी आइकॉन मैंने सेलेक्ट किए हैं वो डाउनलोड होके मेरे फोन में इंस्टॉल हो जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं। ये लॉक स्टार जो एप्लीकेशन है ये आपके लॉक स्क्रीन को कस्टमाइज करता है। इसके लिए यहाँ से इसको आपको पहले ऑन करना पड़ेगा। जैसे कि ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का लेआउट हो गया और ये आपके लॉक स्क्रीन का लेआउट हो गया। इसको अगर एडिट करना है तो इस पे क्लिक करेंगे। मान लीजिए मुझे इस वॉच का डिजाइन चेंज करना है तो इस पे मैं क्लिक करूंगा। कोने में ये जो ऑप्शन दिखा रहा है उस पे मैं क्लिक करूंगा तो देख सकते हैं नीचे बहुत सारे वॉच के डिजाइन आ चुके हैं। कुछ इस तरीके से मैं जो भी वॉच चाहूं यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे, और इस स्केल वाले ऑप्शन पे जाके इसके साइज को भी आप घटा बढ़ा सकते हैं। तो फिलहाल मैं ये वाला वॉच सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो ये देख सकते हैं मेरे लॉक स्क्रीन का जो वॉच है वो चेंज हो चुका है। इसके अलावा ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, इसको भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। जैसे कि इस पे मैं ये वाला वॉच लगा देता हूँ और यहाँ सेव पे मैं क्लिक कर दूंगा। उसके बाद देखिए ऑलवेज ऑन डिस्प्ले कुछ इस तरह से आपको दिखाएगा, जैसा कि मैंने सेट किया अभी। बढ़ते हैं आगे, यहाँ पे चलते हैं की कैफे की तरफ। अब की कैफे के अंदर जाके आप अपने कीबोर्ड को काफी ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा गुड लॉक के अंदर अगला एप्लीकेशन जो है नेव स्टार करके, उस पर आप जाएंगे, इसको ऑन करेंगे तो आप नेविगेशन गेजर वगैरह को कस्टमाइज कर सकते हैं। अगला जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज है वो है होम अप। यहाँ पे मिनिमाइज करके ये जो मैंने ऐसा कुछ इफेक्ट सेलेक्ट किया है वो सारा कुछ आप इसी होम ऐप से कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये जो होम स्क्रीन ऑप्शन है इस पे आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जो होम स्क्रीन का लेआउट है उसमें कितने एप्लीकेशंस आपको एक साथ रखने हैं वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं सेवन बाई सेवन कर दे रहा हूँ और अप्लाई करूंगा। इसके अलावा ये जो एप्स स्क्रीन ग्रिड है इसको भी मैं सेवन बाई सेवन करके अप्लाई कर दूंगा। इसके बाद देख सकते हैं जो भी एप्लीकेशन है उनका साइज छोटा हो चुका है और ये सेवन बाई सेवन के फॉर्म में आ चुके हैं। यहाँ से मैं अगर मेन्यू भी दिखाऊं तो देख सकते हैं एक लाइन में सात ही एप्लीकेशन है। इसके अलावा यहाँ पे ये जो ऐप लिस्ट वाला फीचर है इसको आप एनेबल कर देंगे उसके बाद ये ऐप ड्रॉअर वाला फीचर ऑन हो जाएगा। जैसे आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो देख पाएंगे कि कुछ इस तरीके से ऐप ड्रॉअर की तरह ये दिखाएगा, जैसे Xiaomi या Realme के फोन में दिखाता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं जिनको आप एक एक करके अपनी जरूरत के हिसाब से यूज कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो फोल्डर का ऑप्शन है, इसमें मुझे ये अच्छा लगा, पॉपअप फोल्डर का एक ऑप्शन है। ये बाय डिफॉल्ट ऑफ था, इसको मैंने जब एनेबल कर दिया तो देख सकते हैं ये जो भी फोल्डर्स हैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये कुछ इस तरह से पॉपअप होते हैं। इसके अलावा ये जो नीचे ऑप्शन है टास्क मैनेजर का, इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जो मिनिमाइज वाला ये ऑप्शन है जो मेरा इस तरीके से ओपन हो रहा है, इसको आप यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे इसको ग्रिड पे सेट करूं तो जो भी मिनिमाइजेड एप्लीकेशन है वो कुछ इस तरह से ओपन होंगे। इसके अलावा अगर मैं स्टैक्स पे अगर करूं तो कुछ इस तरीके से ओपन होंगे। अगर स्लिम लिस्ट पे सेलेक्ट करूं तो कुछ इस तरीके से मिनिमाइजेड एप्लीकेशंस ओपन होंगे जिनको कि मैं अपने जरूरत के हिसाब से एक्सेस कर सकता हूं। ये देख सकते हैं वर्टिकल लिस्ट पे ये कुछ इस तरह से आ रहा है। तो इसके लिए क्या करना है, ये जो सर्कुलर लिस्ट है इसको एनेबल कर देंगे, तब जाके ये जो गोल गोल इफेक्ट आ रहा है ये वाला इफेक्ट आएगा। तो इस तरह से बहुत सारे फीचर हैं इसके अंदर भी जिसको आप वन बाय वन करके अपनी जरूरत के हिसाब से एक्सेस करके देख सकते हैं। इसके अलावा ये जो क्लॉक फेस वाला ऑप्शन है, इस पे जाके आप अपने क्लॉक का स्टाइल चेंज कर सकते हैं, चाहे वो लॉक स्क्रीन का हो या ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का हो। अगर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का क्लॉक मुझे चेंज करना है तो मैं इस पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे देख सकते हैं क्लॉक फेसेस आ जाएंगे और यहाँ से मैं चूज कर सकता हूँ अपने ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ऊपर कि कौन सा क्लॉक मुझे शो करना है। जैसे मुझे ये क्लॉक पसंद है तो इस पे मैं पेन के आइकॉन पे जाऊंगा तो मैं इसको कस्टमाइज कर सकता हूं। लेकिन अगर मैं यहाँ साइन मार्क पे क्लिक करूं तो ये मेरे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे आ चुका है। गुड लॉक के अंदर ये जो क्विक स्टार वाला एप्लीकेशन है इसको आप ओपन करेंगे, इसको आप एनेबल करेंगे तो यहाँ से आप अपने क्विक पैनल को कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा ये विजिबिलिटी ऑफ इंडिकेटर आइकॉन पे जाके यहाँ से आप पूरा का पूरा कस्टमाइज कर सकते हैं कि ऊपर के साइड में आपको क्या क्या दिखाना है। जैसे कि मोबाइल डाटा सिग्नल को अगर मैं यहाँ से ऑफ कर दूं तो देख सकते हैं मोबाइल सिग्नल का जो यहाँ पे लोगो दिखा रहा था वो हट गया। इसको वापस से ऑन करूंगा तो देख सकते हैं मोबाइल टावर यहाँ पे दिखाने लगा। इसके अलावा ये जो वॉल्यूम का ऑप्शन है उसको भी यहाँ से मैं हाइड कर सकता हूँ। अभी देख सकते हैं हाइड है। अभी जब मैं इसको ऑन करूंगा तो देख सकते हैं ऊपर शो होने लगा वॉल्यूम का आइकॉन। जैसे कि बैटरी का आइकॉन अगर मैं हटाना चाहूँ तो यहाँ बैटरी आइकॉन्स पे मैं क्लिक करूंगा तो देख सकते हैं बैटरी का आइकॉन हट गया और वापस से जब इसको एनेबल कर दूंगा तो यहाँ पे देख सकते हैं बैटरी का आइकॉन वापस आ गया। तो इसी तरीके से आपको क्या वहां पे रखना है और क्या नहीं रखना है ये सब कुछ यहाँ से आप एनेबल डिसेबल कर सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से। और भी बहुत सारे ऑप्शन है इसके अंदर जिसको कि आप यूज कर सकते हैं। और ये जो वंडरलैंड एप्लीकेशन है इसके अंदर आप थ्री डी मोशन वाले वॉलपेपर वगैरह क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो लाइफ अप वाला ऑप्शन है इसके अंदर आप आएंगे तो ये नाइस शॉट जो एप्लीकेशन है इसको जब आप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको अपने स्क्रीनशॉट में बहुत कुछ कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके अलावा ये जो नोटी स्टार एप्लीकेशन है इसको डाउनलोड कर लेंगे तो आप अपने नोटिफिकेशन स्टाइल को कस्टमाइज कर सकते हैं। अगर आप मल्टी स्टार को डाउनलोड कर लेंगे तो इसमें आप मल्टी विंडो को काफी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं मल्टीटास्किंग के लिए। तो अगर मैं एक ही वीडियो में इन सारे एप्लीकेशंस के बारे में डिटेल में बताने लगूं तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। शॉर्ट में सिर्फ आपसे यही कहना चाहूंगा कि गुड लॉक एप्लीकेशन के अंदर ये जितने भी एप्लीकेशंस हैं उनको आपको अगर यूज करना है तो यहाँ से सिंपली क्लिक करके डाउनलोड करिए और डाउनलोड होने के बाद गुड लॉक एप्लीकेशन के अंदर कुछ इस तरीके से ये शो करेगा, जिसपे क्लिक करके आप उसको ओपन कर पाएंगे और उसके अंदर जितने भी Customization के फीचर हैं उनको वन बाय वन करके आप यूज कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।